राम राम। ज्योतिष शास्त्र में धातुओं का अलग अलग लाभ है। इसी तरह से चांदी एक धातु है, उसका भी ग्रहों को अच्छा करने में अहम योगदान होता है। खास तौर पर राहु ग्रह को, मंगल बुध को, शनि ग्रह को और चंद्रमा ग्रह को अच्छा करने में ये धातु काफी काम आती है। इस धातु के अलग अलग उपाय करवाए जाते हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पर बता रहा हूं, कई लोग चांदी का चंद्रमा धारण करते हैं, कई लोग चांदी की मछली धारण करते हैं, कई लोग चांदी की चेन धारण करते हैं, चांदी का छल्ला, चांदी का कड़ा, बहुत सी चीजें हैं जो चांदी से बनके शरीर पर धारण की जाती है। लेकिन मैं आज आपसे बात कर रहा हूं चांदी के चौरस टुकड़े की, यानी कि चांदी का स्क्वायर टुकड़ा। चांदी का स्क्वायर टुकड़े का उपाय आज के समय में इतना पॉपुलर है, हर एक चौथा पांचवा व्यक्ति आपको चांदी का चौरस टुकड़ा डाल के घूमता हुआ दिखाई देगा, या उसके घर में या उसकी पॉकेट में मिल जाएगा, जो भी व्यक्ति ज्योतिष में विश्वास रखता है। क्योंकि ये उपाय राहु ग्रह के लिए बेहद कारगर है। जब भी राहु ग्रह की महादशा हो, अंतरदशा हो, राहु लगन भाव में हो, अष्टम भाव में हो, राहु ग्रह खराबियां दे रहा हो कई बार, तो ये टुकड़ा आपके लिए काफी लाभदायक हो जाता है। लेकिन इस टुकड़े का कई लोगों को सही फायदा नहीं मिल पाता। कारण ये है जानकारी का अभाव। सुनियार लोग जो होते हैं ना, वो चांदी का चौरस टुकड़ा तो बनाते हैं, लेकिन उनको इनकी बारीकियां मालूम नहीं होती। इसमें कसूर उनका नहीं है, वह बना के देते हैं, लेकिन जानकारी का अभाव होने के कारण वह वैसा नहीं बना पाते जैसा जरूरत होती है। तो आज उनके लिए भी ये काम का वीडियो होगा, क्योंकि चौरस टुकड़े जहां जहां पर चांदी का सामान बनता है वहां अवश्य बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले चांदी का ये चौरस टुकड़ा कितने वजन का होना चाहिए, ये बहुत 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 महत्वपूर्ण बात है। अगर वजन कुछ इधर उधर हो गया तो आपको ये चांदी का चौरस टुकड़ा कभी लाभ नहीं देगा। कम से कम इसका वजन चार ग्राम होना चाहिए। अगर चार ग्राम से कम ये चांदी का चौरस टुकड़ा होता है या ज्यादा होता है, जैसे सवा चार तक चल सकता है, सवा चल सकता है। अगर आप साढ़े चार, पांच, छह कर देंगे तो नहीं। ज्यादा से ज्यादा कोशिश यही करनी है, इसको अनुपात में लाने में थोड़ी दिक्कत होती है, कम से कम चार ग्राम ही रहना चाहिए। ये पूरा कोशिश करें, नीचे भी ना आए ऊपर भी ना जाए। ऊपर हल्का फुल्का चल सकता है, ज्यादा नहीं, जैसे मैंने कहा सवा चार, ठीक है ना, इससे ज्यादा नहीं। तो चार ग्राम इसका वजन होना चाहिए। दूसरी बात ये है कि ये चांदी का चौरस टुकड़ा 99.9 शुद्ध चांदी का होना चाहिए।
यानी कि इसमें मिलावट ना हो तभी ये काम करेगा। तो ये आप सुनियार भाइयों को सोचना है कि चांदी, हमारे बुज़ुर्ग तो हमें ये बताते थे कि हमारे ज़माने के जो सुनियार थे वो चांदी में कभी मिलावट नहीं करते थे। उसका कारण ये था, चांदी माँ होती है, चंद्रमा, तो उसकी धातु है चंद्रमा। तो चंद्रमा में यानी कि शिव की वस्तु में जो मिलावट या शैतानी करने की कोशिश करता है, कहते हैं उसको नुकसान काफ़ी उठाने पड़ते हैं। तो चांदी कम से कम शुद्ध बनाएं। हाँ, कुछ चीज़ें मिलावट में आती हैं तो वो आप बता के बेचें ग्राहक को, लेकिन शुद्ध चांदी के भी बनाएं, क्योंकि आपसे अगर कोई व्यक्ति लेने आया है तो वो अपनी समस्या का समाधान करने के लिए चीज़ बनवा रहा है, तो आपका भी नैतिक कर्तव्य बनता है कि आप उसको शुद्ध चीज़ प्रोवाइड करवाएं। कीमत हो सकता है आप थोड़ी ज़्यादा ले लें, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। दो बिंदु आपके सामने आगे, चार ग्राम वजन और शुद्ध चांदी। और दूसरी बात यह है कि इस चौरस टुकड़े को जो इसके ये चार कोने हैं, है ना, कई बार क्या होता है, कई लोग बोलते हैं हमें ये कोने ना थोड़े चुभते हैं तो इनको गोलाई से गोल कर दो, तो वो हल्का सा रंदा लगाकर इसकी ये जो तीखापन है ना ये ख़त्म कर देते हैं। तीखापन कभी भी चांदी के चौरस टुकड़े का ख़त्म नहीं करना है। अगर चांदी के चौरस टुकड़े का तीखापन ख़त्म हो गया तो ये चौरस टुकड़ा आपके किसी काम नहीं आएगा, ठीक है। और चांदी के चौरस टुकड़े को कभी बीच में होल करके धारण नहीं करना है, इसके ऊपर कुंडा लगा होगा वह उसके समेत ही धारण करना है। और जो चौरस टुकड़ा होगा वो चार ग्राम का ही होगा, कुंडे का वजन अलग से होगा, चेन का वजन अलग से होगा, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। और जब भी ये चांदी का चौरस टुकड़ा लेके आना है बाजार से, इसे आपने गंगा जल में डिप करके घर में रख देना है और मंडे के दिन इसे स्वच्छ करके गंगा जल से हाथ लगा के वह गंगा जल किसी पौधे में डाल दें या अपने सर पे डाल लें। फिर इसके बाद इस चौरस टुकड़े को आपने अपने शरीर पे धारण करना है चांदी की चेन में, या आपके एस्ट्रोलॉजर ने जैसे भी बताया। चांदी का चौरस टुकड़ा कभी भूल के भी अपनी बैक पॉकेट में नहीं रखना है। फ्रंट में रखने का कोई नुकसान नहीं है, बैक पॉकेट में अगर चांदी का चौरस टुकड़ा रखेंगे तो वो नुकसान देने की संभावनाएं अधिक हैं, ठीक है। और वैसे चांदी का चौरस टुकड़ा कांच की बोतल में बरसात का पानी हो या कांच की बोतल में शमशान का पानी हो या फिर गंगा सागर में गंगा जल डाला हो, उनमें भी इन्हीं बातों का ध्यान रखना है। तो आपका ये चांदी के चौरस टुकड़े का उपाय बिल्कुल सही होगा, फिर आपको ये चांदी का चौरस टुकड़ा पूरी तरह से लाभ दे पाएगा। तो इसके बारे में ये पूरी जानकारी थी। अगर आपको चांदी के चौरस टुकड़े का कोई उपाय किया है, गले में धारण किया है, पॉकेट में रखा है, या फिर घर में गंगा जल में, बरसात के पानी में या शमशान के पानी में डाल के रखा है, तो इन बिंदुओं का ध्यान रख के अगर आप करेंगे ना तो आपके लिए ये जबरदस्त कार्य करेगा। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ आपको माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।